आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ कि दूध से मोटी मलाई कैसे निकालें, उसे किस तरीके से जमा करें, उस जमा की हुई मलाई को मक्खन में कैसे कन्वर्ट करें और मक्खन से घी कैसे बनाएं और घी बनने के बाद भी जो लेफ्ट ओवर बचता है उसे यूज़ करके आप क्या कर सकते हैं ताकि बिल्कुल वेस्टेज ना हो। यूट्यूब पे शायद आपने बहुत वीडियोस देखी होंगी, लेकिन इतनी परफेक्ट वीडियो आज तक आपने कभी नहीं देखी होगी। तो सारी वीडियो ध्यान से देखें, बहुत ही मज़ेदार है।
हेलो एवरीवन, अगर आपको मेरे वीडियोस अच्छे लगते हैं तो लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करें।
घी बनाने के लिए यहाँ पे ये जमा मलाई है। मैं हर रोज़ एक लीटर के करीब दूध लेती हूँ और उसमें से जो मलाई निकलती है उसे मैं जमा करते रहती हूँ। आप जब भी मलाई जमा करें तो 10 या 12 दिन की मलाई यूज़ कर सकते हैं मक्खन बनाने के लिए, तो वो उसमें से स्मेल नहीं आती और जो भी मक्खन और घी बनता है बहुत बढ़िया बनता है और उसका जो लेफ्ट ओवर वेस्ट होता है उसे भी आप यूज़ कर पाते हैं। अगर मौसम गर्म है तो आप मलाई को जमा करके फ्रीज़र में रखें, यानी कि जहाँ पे हम बर्फ़ जमाते हैं वहाँ रखें, और जब आपको ghee banana है तो फ्रीज़र में से निकाल के मलाई को कम से कम आपको दो, तीन या चार घंटे के लिए बाहर रूम टेम्परेचर में रखना होता है और फिर उसका मक्खन बनाना होता है। मलाई का मक्खन बनाने के लिए आपको इस तरीके से कड़छी से इसे घुमाना है। ये जो मलाई है करीब आठ या नौ दिन की है। इसे मैंने यहाँ पे बाहर निकाल के रूम टेम्परेचर पे रखा है दो तीन घंटे के लिए। फिर इसे ज़ोर ज़ोर से जब हम इस तरीके से घुमाते हैं तो जो मलाई होती है वो मक्खन बन जाती है। अब मलाई और मक्खन में क्या फ़र्क होता है? मलाई थोड़ी सी क्रीमी लगती है, जो मक्खन होता है वो ज़्यादा सॉलिड होता है, क्रीमी नहीं होता, बल्कि जैसे कुल्फ़ी के फ्लेक्स होते हैं उस तरीके से नज़र आता है। मोटी मलाई दूध में से कैसे निकालें उसकी वीडियो ऑलरेडी मेरे चैनल पे है, बहुत लोगों ने उसे पसंद किया है, वन मिलियन के ऊपर उसके व्यूज़ हैं। आप ज़रूर जाकर देखें। अगर आपको ढूंढना नहीं है तो डिस्क्रिप्शन में मैं लिंक डाल देती हूँ। बहुत ही आसानी से आप दूध में से मोटी मलाई निकाल पाएंगे और उसकी ये सारी चीज़ें बना पाएंगे जो शुरुआत में आपने थंबनेल में देखी हैं। ये देखिए, जब आप इस तरीके से घुमाते जाते हैं मलाई को तो मक्खन अलग होने लगता है और ये जो पानी है वो अलग होने लगता है। ये जो पानी आप देख रहे हैं इसे भी हम बिल्कुल वेस्ट नहीं करेंगे, लास्ट में इसे भी यूज़ करके कुछ चीज़ बनाएंगे। जब आपको लगे कि इस तरीके से पानी सेपरेट हो रहा है और मक्खन सेपरेट हो रहा है, मतलब हमारा मक्खन बन के रेडी है। आप चाहें तो इस मक्खन को भी यूज़ कर सकते हैं, पराठों के साथ खा सकते हैं, ब्रेड के ऊपर स्प्रेड करके खा सकते हैं, क्योंकि ये मलाई बहुत ज़्यादा दिनों की नहीं है। जब मलाई ज़्यादा मतलब पंद्रह या बीस दिनों की होती है तो उसमें से स्मेल आने लगती है, बट क्योंकि ये कम दिनों की है इसमें से बिल्कुल स्मेल नहीं आ रही। ये मक्खन बहुत ही बढ़िया टेस्टी है, आप इसे यूज़ कर सकते हैं। इसके ऊपर मैंने इसे थोड़ा सा पानी डाला है। अगर आपका मौसम ठंडा है तो आप नॉर्मल पानी डाल सकते हैं, और अगर गर्म मौसम है, गर्मी का मौसम है, तो आपको आइस क्यूब्स वाला या फिर फ्रिज का ठंडा पानी डालना होता है। पानी डालने के बाद इस तरीके से आप घुमाएं और घुमाने के बाद बहुत अच्छी तरीके से जो मक्खन है वो कड़छी भी छोड़ देता है, बर्तन भी छोड़ देता है, अच्छी तरीके से एक जगह पे जमा हो जाता है। पानी डालने से यही होता है कि हमारा मक्खन जो यहाँ वहाँ फैला हुआ था उसे इकट्ठा करने में बहुत ही आसानी होती है। मैंने सारी चीज़ें चम्मच के साथ की हैं, आप चाहें तो यहाँ पे हाथ भी यूज़ कर सकते हैं। हाथों पे मक्खन बिल्कुल नहीं चिपकेगा क्योंकि अभी अच्छे तरीके से सेपरेट हो चुका है।
अब ये जो पानी है जो मैंने निकाला है इसे हम अलग रखेंगे। इसी वीडियो में मैं आपको बताऊंगी इसका क्या यूज़ करने वाले हैं। दो तीन चार वीडियोस नहीं बनाने वाली, इसी वीडियो में हम देखेंगे कि इस पानी को हम कैसे यूज़ करने वाले हैं। चलिए इसे साइड में रख देते हैं। और इस तरीके से अगर आप कड़छी हिलाएंगे ना तो आपको और कहीं-कहीं थोड़ा-थोड़ा पानी, एक एक बूंद दो बूंद निकलेगा, तो वो भी आप इसे निकाल दें। अब एक तरफ मैंने गैस ऑन कर दिया है। गैस ऑन करने के बाद ये जो मक्खन हमारा निकला हुआ है, जैसे Butter कहते हैं, सफ़ेद Butter, इसे गैस के ऊपर मैंने रख दिया है। गैस को यहाँ पे शुरुआत में आप थोड़ा सा फास्ट कर सकते हैं, लेकिन बाद में आप इसे लो में ही पकाएं, वरना जल्दी से ये जलने लगेगा और जो आपका बर्तन है उस पर चिपकने लगेगा। ये देखिए बहुत अच्छी तरीके से ये पिघल रहा है। जो सॉलिड फॉर्म में आया था ये फिर से लिक्विड फॉर्म में आ जाएगा, बिल्कुल पिघल के पानी जैसा हो जाएगा ये। और बीच-बीच में आप हिलाते रहें ताकि ये ना जले, इस तरीके से। चलिए हमारा जो घी है वो एक साइड पे पक रहा है। ये दूसरे पतीले में जिसमें मैंने पानी निकाल के रखा था आपके सामने, अब इस पानी को, इस दूध जैसे पानी को हम क्या करेंगे, बॉईल करेंगे। जैसे ही बॉईल आता है इसमें मैंने डाल दिया है विनेगर यानी कि सिरका। अगर आपके पास सिरका नहीं है तो आप थोड़ी सी दही डाल सकते हैं खट्टी वाली, वो भी नहीं है तो नींबू निचोड़ दीजिए, वो भी नहीं है तो नींबू का सत यूज़ करिए। जैसे ये सिरका मैंने डाला, आपने देखा पानी सेपरेट हो गया और पनीर जो है इसके अंदर से सेपरेट हो गया। ये जितना भी था एक गिलास के करीब अगर दूध होगा तो सारा वो जो पनीर में कन्वर्ट हो जाएगा और बचा हुआ पानी आप फेंक सकते हैं। इस पनीर को आप यूज़ कर सकते हैं पनीर की भुर्जी बनाने में। ये थोड़ा सा कम क्वांटिटी में होता है, इसलिए आप वो मटर पनीर में जो हम पनीर डालते हैं क्यूब्स वाला, उतना तो नहीं बना पाएंगे, लेकिन थोड़ा सा पनीर इसमें से निकल गया है। इससे मैं ढेर सारी आपको दूसरी वीडियो में पनीर की भुर्जी बनाना भी बताऊंगी। दो तीन मिनट के लिए ऐसे ही गैस के ऊपर इस दूध को पकने दें ताकि जो पनीर और पानी है अच्छी तरीके से अलग-अलग हो जाएं, सेपरेट हो जाएं, और फिर किसी भी कपड़े में आप इसे छान सकते हैं। नॉर्मली लोग क्या करते हैं, ये जो दूध निकला हुआ होता है मक्खन बनाने के बाद उसे फेंक देते हैं। कुछ लोग आटे में गूंदते हैं, कुछ लोग दाल में डालते हैं, मतलब बहुत सारे तरीकों से इसे रीयूज़ किया जा सकता है। बट I think सबसे परफेक्ट और अच्छा तरीका यही है, किसी और चीज़ में ना डालें, किसी और चीज़ में थोड़ी सी स्मेल आ सकती है अगर आपकी मलाई पुरानी है तो। परफेक्ट यही रहेगा कि इस दूध को आप फाड़ लें, फाड़ने के लिए सिरका, नींबू जो भी यूज़ करना है करके, उसके बाद में इस तरीके से कपड़े में टांग दें। यहाँ पे मैं पानी से भरा हुआ डब्बा ऊपर रख दिया है वजन के लिए, और धीरे-धीरे इसकी जो बूंदें गिरती रहेगी और ये हमारा पनीर बनके तैयार है। इस पनीर से आप पनीर की भुर्जी एकदम परफेक्टली बना सकते हैं, वो भी मैं आपको बताने वाली हूँ कि किस तरीके से। चलिए एक साइड में हमारे वो बचे हुए दूध से पनीर भी बन गया, बिल्कुल वेस्टेज नहीं हुई। अब यहाँ पे जो घी बन रहा है, थोड़े यहाँ पे पाँच मिनट हो चुके हैं, तो देखिए थोड़ा सा टेक्सचर चेंज हो गया। इसका भी आपको घी और पनीर अलग-अलग होते हुए नज़र आ रहा है। घी मतलब जो ट्रांसपेरेंट दिख रहा है पानी जैसा, वो हमारा घी है। अब बीच-बीच में चम्मच ज़रूर चलाएं। यहाँ पे लो गैस है, स्टार्टिंग में हमने फास्ट रखा हुआ था, लेकिन जब एक बार अच्छी तरीके से पिघल जाए तो आपको इसे लो कर लेना होता है। लो करने के बाद इस तरीके से बीच-बीच में चलाते हुए आप इसका घी निकालें। जब तक ये जो बीच में पनीर पनीर जैसा दिख रहा है वो थोड़ा सा हल्का गोल्डन नहीं हो जाता तब तक आपको पकाना होता है। इसका कोई फिक्स टाइमिंग नहीं होता है, बस इस निशानी को याद रखें कि हमारा घी तब निकला है जब थोड़ा सा ही गोल्डन हो जाए। ये देखिए कितना कलर उसका चेंज हो गया। शुरुआत में बिल्कुल सफ़ेद लग रहा था और जब इस तरीके से गोल्डन कलर आ जाए, मतलब अच्छे तरीके से जितना घी निकलना था इसमें से निकल चुका है। अब आप गैस बंद करके इसे छान सकते हैं। छलनी आपको मेटल की यूज़ करनी है, प्लास्टिक की नहीं, वरना वो जल जाएगी। एकदम गरम गरम आपको छानना होता है। इस तरीके से मैं यहाँ पे ग्लास में इसे छान रही हूँ, आप किसी भी बर्तन में छान सकते हैं। एक ग्लास में नहीं आने वाला है, एक और ग्लास मुझे यूज़ करना पड़ेगा। काफ़ी सारा घी निकला है, आपने देखा मलाई कितनी कम थी, उतने में से इतना सारा घी निकल गया। अब एक और ग्लास में लूँगी और इसे आप स्टोर भी कर सकते हैं, ठंडा होने के बाद फ्रिज में रख सकते हैं, या फिर रेगुलर जो आपका घी का डब्बा है उसे उसमें डालकर आप इसे यूज़ कर सकते हैं। और ये कम से कम आई थिंक एक महीना डेढ़ महीना बिल्कुल भी ख़राब होने वाला नहीं है। और अगर आपने फ्रीज़र में इसे रख दिया फिर तो तीन चार महीने ये बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगा। अब आप सोच रहे होंगे कि ये जो वेस्टेज है, अभी ये जो पनीर के टुकड़ों जैसा कुछ निकला है, इसका क्या करेंगे? इसका भी मैं आपको बताने वाली हूँ। दोनों ग्लास में जब आपने इसे निकाल लिया और उसके बाद में ये जो बची हुई चीज़ है, आप इसे चम्मच से दबा के पूरा घी निकालें पहली बात तो। फिर ये जो बची हुई चीज़ है ना, एक्चुअली ये भी पनीर है। हम कितनी भी कोशिश कर लें तो भी सारा दूध मक्खन में से नहीं निकाल पाते हैं, कुछ ना कुछ बीच में रह जाता है, तो उसका भी पनीर बन जाता है जब हम घी बनाते थे। तो ये वाला पनीर यानी कि जो गोल्डन वाला लग रहा है और सफ़ेद वाला पनीर जो हमने कपड़े में टांगा है, इन दोनों को मिलके बनाएंगे पनीर की भुर्जी, जो मैं अपने नेक्स्ट वीडियो में आपके साथ शेयर करने वाली हूँ। तो इस वीडियो को भी देखिए और अगले वीडियो को भी आप ज़रूर देखें।